हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम देखेंगे पॉलीथिन से जुड़ी हुई बहुत सारी ऐसी यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपके बेहद काम आएंगी। ये छोटी सी जो पॉलीथिन होती है ना, जब हम कुछ शॉपिंग करके आते हैं और इस तरीके की पॉलीथिन हमारे घर में ढेर सारी पड़ी रहती हैं और इसको हम लोग कबाड़ समझ के फेंक देते हैं, इसका कोई यूज़ नहीं करते हैं, पर बहुत अच्छे से इसको हम क्लीनिंग से लेकर स्टोरेज से लेकर बहुत अच्छे से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कुछ ऐसी यूज़फुल सोलह टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। I hope आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए देखते हैं फर्स्ट टिप। जब भी हम पॉलीथीन में कुछ आ, सामान लेकर आते हैं तो इस तरीके से गांठ उसमें लगाते हैं, तो आप देखते होंगे जल्दी ठीक से खुलती नहीं है। तो आ, एक नया तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिससे आप आसानी से इसको गांठ भी लगा पाएंगे और वो खुल भी जाती है। तो कुछ इस तरीके से दोनों फिंगर में आपको दोनों जो पॉलीथीन का हैंग वाला पार्ट है ना वो फंसा लेना है। उसके बाद कुछ इस तरीके से आपस में ओवरलैप करते हुए हमें एक गांठ लगा लेनी है। तो ये बहुत ही आसान तरीका है जिससे आप है ना पॉलीथीन में गांठ भी लगा पाएंगे और ये बहुत आसानी से खुल भी जाएगी। साथ के साथ इसका अंदर का जो सामान होता है ना वो गिरता भी नहीं है। आप कितना भी इसको पलट लीजिए ये बिल्कुल नहीं गिरेगा। तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। नेक्स्ट टिप भी गांठ से जुड़ी हुई है। इस तरीके के जब हम मार्केट से लेकर आते हैं ना तो इसी तरीके का गांठ में वो बांध देते हैं और ये जल्दी खुलती नहीं रहती है। तो इसको हम कैसे खोलें, बहुत ही आसान तरीका है। आप बस एक साइड इस तरीके से ट्विस्ट करते जाइए। जो दो छोर होते हैं ना जब गांठ लग जाती हैं तो इस तरीके से इसको ट्विस्ट अच्छे से कड़ाई से कर लीजिए। उसके बाद ऊपर की तरफ इसको पुश करिए, देखिएगा ये आसानी से निकल जाएगी। कितनी भी टाइट गांठ हो वो आसानी से खुल जाएगी। तो ज़रूर करके देखिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप भी ज़रूर यूज़फुल लगी होगी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। जब कभी हम मोबाइल को चार्ज में लगाते हैं, कोई ऐसी जगह होती है ना जहाँ पर उसको रखने के लिए कोई भी जगह नहीं होती है, बेस नहीं होता है, तो हम अगर चार्जर के ऊपर इसको रख देते हैं तो ये फिसल जाता है कई बार, आप देखते होंगे, जिससे हमारा जो सेलफ़ोन है वो टूट भी जाता है। तो ये जो पॉलीथीन होती है ना, बस आप इसका इस्तेमाल करिए। चार्जर पॉइंट लगाने के बाद ये जो फ़ोन होता है ना, इस पॉलीथीन में रखकर इस तरीके से चार्जर पर आप हैंग कर दीजिएगा। तो अगर कोई जगह नहीं है चार्ज करते वक्त उसको रखने की, तो इस तरीके से पॉलीथीन में आप हैंग करके भी आसानी से फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं। तो ज़रूर करके देखिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होगी टिप। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। तो यहाँ पर लिया है मैंने एक ग्लव्स, पॉलीथीन वाला जो ग्लव्स आता है ना, जब हेयर डाई वगैरह कुछ इस तरह के ख़रीदते हैं तो ये पॉलीथीन वाला जो ग्लव्स होता है वो मिलता है। तो इसको आप कभी ट्रैवल अगर करते हैं तो इस तरह के टूथब्रश, पेस्ट वगैरह हम साथ में कैरी करते हैं, तो उनको रखने के लिए बहुत ही काम का है। तो आप इस तरीके से हर फिंगर में जितने मेंबर्स हैं आपके घर में उतने जो ये टूथब्रश है आप वो रख लीजिए, आप अपना टूथपेस्ट रख लीजिए। उसके बाद इस तरीके से इसको रोल करके एक रबर बैंड से इसको टाई कर लीजिए और फिर आसानी से इसको आप कहीं पर भी अपने हैंडबैग में कैरी करके ले जा सकते हैं। तो ज़रूर करके देखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप।
तो यहाँ पर आपको फिर से एक पॉलीथीन लेनी है और उसको अच्छे से हमें क्या करना है, सीधा कर लेना है। उसके बाद आप एक सीज़र लीजिए और नीचे वाला हिस्सा इस तरीके से कट कर दीजिए। साथ के साथ जो ऊपर वाला हिस्सा होता है ना, ये भी आपको इस तरीके से कट कर लेना है। उसके बाद इस पॉलीथीन को अगर आप खोलिएगा ना तो ये बहुत ही बड़े साइज़ में इस तरीके से खुल जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, अपना जो ये हाथ का है ना, ये इस तरीके से हाथ रखना है और एक मार्कर ले लीजिए और अपने हाथों का शेप इस तरीके से बना लीजिए। तो थोड़ा सा जो है वो बड़ा ही करके आपको बनाना है क्योंकि बाद में ये फिर छोटा हो जाएगा। उसके बाद आप एक नाइफ़ ले लीजिए, उसको गैस पे गर्म करके जिस तरीके से हमने अपने हाथों का शेप दिया है ना, बस उसी तरीके से चलाते जाइए। नाइफ़ जो है वो गर्म होने के कारण जो प्लास्टिक है वो कटती भी जाएगी, साथ ही साथ ये आपस में चिपकती भी जाएगी। उसके बाद पॉलीथीन को आप इस तरीके से हटा लीजिए और यहाँ पर ये हमारा बन के तैयार हो गया है एक हैंड ग्लव्स, जो आप बहुत सारी जो है चीज़ों की क्लीनिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं, बेसिन की क्लीनिंग में। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जहाँ पर हमें क्लीन करना होता है, हमें ग्लव्स पहनना होता है और क्योंकि जैसे होता है ना बेसिन वगैरह, तो वहाँ पर क्लीनिंग करने में हमें थोड़ा सा हाथों से अजीब लगता है, तो हम इस तरीके का ग्लव्स पहन के वहाँ पर आसानी से क्लीनिंग कर सकते हैं। तो ये पॉलीथीन है जिससे आप आसानी से घर में ही ग्लव्स बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए पॉलीथीन से जुड़ी हुई एक और टिप देखते हैं। हम कई बार होता है ना कि लहसुन को है ग्रेट करना होता है, तो इस तरीके से ग्रेटर के लेकर इस तरीके घसते हैं। तो कुछ अगर ज़्यादा अगर लहसुन हमें पीसना होता है तो हम मिक्सी का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन दो चार इस तरीके से करना होता है तो ग्रेटर का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आप देखते होंगे ग्रेटर में ही कितना सारा जो है हमारा लहसुन लगा रह जाता है और ठीक से वो उसमें से निकल नहीं पाता है। तो ये जो पॉलीथीन है ना, आप इस तरीके से ग्रेटर के ऊपर लगाकर उसके बाद जो लहसुन है उसको आप ग्रेट करिएगा ना, तो इससे दो काम हो जाएंगे आपके। जो लहसुन है अगर दो चार भी इस तरीके से ग्रेट करना है ना, तो उसका सारा जो पल्प है वो इस तरीके से हाथों में आएगा, साथ के साथ जो है आपका ग्रेटर गंदा भी नहीं होगा। और पॉलीथीन लगाने से बहुत ही अच्छे से लहसुन जो है वो ग्रेट भी हो जाता है, ऐसा नहीं है कि वो कद्दूकस नहीं होता है, बहुत ही आसानी से हो जाता है और हमारा जो ग्रेटर है वो गंदा भी नहीं होता है। तो ज़रूर करके देखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। अब जैसा कि मानसून आ ही गया है तो क्या होता है ना, हम कहीं अगर बाहर जाते हैं तो साथ में एक छाता ज़रूर कैरी करते हैं। तो छाता कैरी करने के साथ साथ आप एक पॉलीथीन भी ज़रूर कैरी करिएगा, जिससे जब छाते को हम इस तरीके से बंद करते हैं ना, तो इसमें जो भी पानी होता है ना वो इस पॉलीथीन के अंदर कलेक्ट हो। अगर आपके पास जिपलॉक बैग है तो वो आप कैरी कर सकते हैं, नहीं है तो कुछ इस तरीके का मोटा वाला जो थिक थोड़ा सा हो ना पॉलीथीन, वो इस तरीके से साथ में कैरी करिए, जिससे आप कभी भी जो है छाते को उसमें रख कर अपने बैग में रख सकते हैं, जिससे आपका बैग में का दूसरा सामान भी गंदा नहीं होगा। तो ज़रूर करिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। जब धीरे धीरे हमारे पास इतनी सारी पॉलीथीन इकट्ठा हो ही जाती हैं तो इसको अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम इसको ऐसे ही रखते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा ख़राब भी लगता है देखने में, साथ के साथ बहुत ज़्यादा स्पेस भी लेता है। तो कैसे इसको हम अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करेंगे, चलिए वो देखते हैं। तो इसके लिए आप कोई सा भी इस तरीके का कंटेनर ले लीजिए, कोई सा भी डिब्बा आप ले लीजिए। उसके बाद ये जो सारी पॉलीथीन है ना, कुछ इस तरीके से इसको पहनाते जाइए, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, आप इस तरीके से सारी पॉलीथीन जो है वो आप डाल लीजिए।
उसके बाद आप देखिएगा सारा पॉलीथीन हमारा जो है कुछ ही मिनट में इतना सारा जो पॉलीथीन है वो अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, इसी तरीके से इसको निकाल लेना है। उसके बाद इसको कैसे इस्तेमाल करना है वो देखते हैं। आपको लेना है इस तरीके का कोई भी डिब्बा, जो भी आप जैसे अभी ऑनलाइन शॉपिंग लोग करते हैं तो इस तरीके के बहुत सारे बॉक्सेस मिलते हैं, तो वो आप ले लीजिए और बीचों बीच एक कटर से या नाइफ़ से आप एक रेक्टेंगल शेप में कट कर लीजिए। उसके बाद ये जो पॉलीथीन को हमने ओवरलैप करके चढ़ाया ना, बस वो पॉलीथीन आपको क्या करना है, इस साइड से इसके अंदर आपको डाल देना है। डालने के बाद ये हमारा बहुत ही अच्छा सा एक ऑर्गेनाइज़र बन जाएगा, जो जैसे हम टिश्यू पेपर वगैरह इस्तेमाल करते हैं ना और निकालते हैं, सेम उसी तरीके से इस पॉलीथीन को हम यूज़ कर सकते हैं। ये जो हमने कट किया है, बस यहाँ से आप इस तरीके से जब भी आपको पॉलीथीन की ज़रूरत हो आप निकाल कर इसको यूज़ करिए और फिर नेक्स्ट जब भी आपको ज़रूरत हो तो इस तरीके से निकाल कर आप यूज़ करिए। तो पॉलीथीन है तो आप इसको अच्छे से ऑर्गेनाइज भी करके रख सकते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। कई बार होता है ना कि हम बाहर जा रहे हैं तो साथ में दो चार पॉलीथीन को कैरी करते हैं, तो अगर हम ऐसे ही इसको सीधे बैग में रखते हैं तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो पॉलीथीन को कैसे आप फोल्ड करके अपने बैग में कैरी करेंगे वो आप देखिए। आपको क्या करना है, इस तरीके से पॉलीथीन को मोड़ लेना है। उसके बाद पीछे से इस तरीके से ट्रायंगल शेप करते हुए हमें फोल्ड करते हुए जाना है, क्योंकि कई बार होता है इमरजेंसी में हमें पॉलीथीन की ज़रूरत होती है, तो हम क्या करते हैं कि इस तरीके का पॉलीथीन साथ में रखते हैं। तो अगर आप इस तरीके से फोल्ड करके अपने बैग में रखिएगा ना तो बिल्कुल भी पता भी नहीं चलेगा कि आपने पॉलीथीन को रखा हुआ है, और साथ ही साथ अच्छा भी लगेगा और साथ में आपके कम स्पेस में जो है वो पॉलीथीन आ भी जाएगी। तो ज़रूर करके देखिएगा। पॉलीथीन से जुड़ी हुई एक और टिप देखते हैं। मानसून आते ही बारिश के मौसम में हमें कुछ जो खाने पीने की चीज़ें होती हैं उनका है ना एक्स्ट्रा केयर करना पड़ता है। खासकर ये बेसन, ये सारी चीज़ें है ना बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं। जिस भी कंटेनर में हम रखते हैं, ज़रूरी नहीं कि हमारा जो कंटेनर है वो एयर टाइट हो, लेकिन आप उसको एयर टाइट बना सकते हैं। ये जो पॉलीथीन होती है ना, बस इस तरीके से आप लगाकर उसको लिड लगा दीजिए, बहुत ही अच्छे से ये टाइट हो जाता है, बिल्कुल भी अंदर एयर नहीं जाएगी, नमी नहीं जाएगी, जिससे आपका जो ये सारा सामान है ना बहुत लंबे समय तक चलेगा। तो पॉलीथीन को इस तरीके से भी आप ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। तो यहाँ पर लिया है मैंने फिर से एक पॉलीथीन और इसी तरीके से हमें क्या करना है कि दोनों साइड का जो साइड है ना वो हमें कट कर लेना है। उसके बाद बीचों बीच इस तरीके से कट करके हमें दो पार्ट में इसको डिवाइड कर लेना है। उसके बाद हम इसको कैसे इस्तेमाल करेंगे चलिए वो बताती हूँ। हमारे पास इस तरीके का चॉपर होता है और ये चॉपर जो होता है ना, जब बहुत ही हमारा जो काम है वो आसान बनाता है, लेकिन हम इसको डेली इस्तेमाल करते हैं, उसी के साथ साथ ये बहुत जल्दी ख़राब भी होता है, क्योंकि अगर थ्रेड वाला अगर चॉपर होता है तो उसका जो धागा होता है वो ख़राब हो जाता है बार बार भीगने के कारण, क्योंकि उसका जो ढक्कन होता है ना उसमें सारा जो हम प्याज वगैरह जो पीसते हैं ना उसका ग्रेवी लग जाता है, जिसको हम बार बार पानी से धोते हैं। साथ के साथ ये जो स्प्रिंग वाला होता है इसको भी अगर हम वॉश करते हैं तो इसका स्प्रिंग ख़राब हो जाता है। तो ये जो पॉलीथीन है ना वो आप इस तरीके से लगा दीजिए बीचों बीच एक होल करके, जिससे आपको इसको चलाने में भी आसानी हो, आपका जो ढक्कन है वो बिल्कुल गंदा भी नहीं होगा और आपका जो ये चॉपर है ना बहुत लंबे समय तक चलेगा। तो ज़रूर करके देखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप।
यहाँ पर आपको फिर से एक पॉलीथीन लेना है और उसको इस तरीके से कट करके दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है। उसके बाद इसको जब आप खोलिएगा ये थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा। उसके बाद अगर आप चाहे तो ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इसको हाफ और आप कट कर लीजिए, जिससे आप बार बार कई बार इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आपको लेना है एक कॉम और इसके जो ये दांत होते हैं ना, कुछ इस तरीके से हमें पॉलीथीन को इसमें फंसा लेना है नीचे तक। देखिएगा आप इस तरीके से नीचे तक आ जाता है। उसके बाद जब भी आप कॉम करिएगा, आपके जो बाल अगर झड़ते हैं या फिर बाल जैसे गंदे हैं तो उसकी जो भी गंदगी है वो इस तरीके से पॉलीथीन में ही आ जाएगी। जिसके बाद आप जब भी आप कॉम करिएगा ना, इस पॉलीथीन को निकाल कर इस तरीके से आप फेंक दीजिएगा, जिससे आपकी कंघी जो है वो बिल्कुल गंदी भी नहीं होगी। कभी कोई गेस्ट आता है जिसको हमें कॉम देना होता है तो आप ये ट्रिक को यूज़ कर सकते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। जब भी हम नई झाड़ू खरीद कर लेकर आते हैं तो इस जगह से है झाड़ू जो बार बार निकलना शुरू हो जाती है, जिससे हमारी जो झाड़ू है जल्दी टूट जाती है। तो ऐसा क्या करें जिससे हम जो झाड़ू है वो लंबे समय तक चला सकते हैं। तो उसके लिए आपको लेना है एक पॉलीथीन। मैंने ये जो ट्रिक है वो ऑलरेडी अपने झाड़ू में इस्तेमाल कर रखी है। तो इस तरीके से आपको पॉलीथीन को फोल्ड कर लेना है। उसके बाद झाड़ू पर यहाँ पर आपको लपेट लेना है। उसके बाद आपको लेना है एक प्रेस और उसको अच्छे से गर्म कर लीजिए। और ये जो हमने पॉलीथीन को लपेटा है ना, वहाँ पर आप इस तरीके से थोड़ा थोड़ा उसको चिपकाते जाइए। तो लगातार हमें उस पर नहीं रखना है, उसको उस पर लगाना है, फिर उठा लेना है। इस सर, इस तरीके से करते करते आप देखिएगा जो पॉलीथीन है ना वो मेल्ट होते होते वो अच्छे से झाड़ू को पकड़ लेगी, जिससे आपकी झाड़ू जो है ना बहुत लंबे समय तक चलेगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो ज़रूर करके देखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। जब भी हम कहीं बाहर जाते हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको हम ज़रूर कैरी करते हैं। जिनके घर में छोटे बच्चे हों तो वो तो ज़रूर मेडिसिन कुछ ऐसी होती हैं जो अपने साथ रखते हैं, लेकिन बैग में रखने से क्या होता है, डर बना रहता है कहीं वो लीक ना कर जाए। तो ये जो पॉली बैग है ना, बस आप इस तरीके से छोटा छोटा आप कट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने सर्कल में कट किया है, आप चाहे तो आ, कैसे भी कट कर लीजिए। उसके बाद ये जो इसका माउथ होता है ना दवाई की बॉटल का, वहाँ पर लगाकर आप इसको लिड लगा लीजिए तो बहुत ही अच्छे से ये टाइट हो जाता है, बिल्कुल भी ये लीक नहीं करेगा। चाहे वो बैग आप जैसे भी रखें, बॉटल अगर गिरती है तो भी जो दवाई अंदर है ना वो लीक नहीं करेगी। तो आप इस तरीके से भी पॉलीथीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। हम हर दिन घर में झाड़ू लगाते हैं और झाड़ू लगाते लगाते घर का जो भी कूड़ा कचरा होता है कुछ इस तरीके से एक जगह समेटते हैं। उसके बाद जो डस्ट पैन होता है ना उसमें हम उसको कलेक्ट करके उठा लेते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमें जो ये पेन है मिलता नहीं है या फिर हमारा जो है वो टूट गया है, तो उस टाइम हाथों से उठाने में थोड़ी सी इसको घिन आती है। तो ये जो पॉली बैग होता है ना वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हाथों में आप पहन लीजिए, उसके बाद हाथों से आप जो ये गंदगी है, जो कूड़ा है वो आप उठाइए और उसके बाद बैग में ही आप इस तरीके से उसको कलेक्ट कर लीजिए। तो बिल्कुल भी आपके हाथों में नहीं लगेगा। बार बार यही प्रोसेस करते करते आप देखिएगा कुछ ही देर में जो जितना भी कूड़ा है ना वो सब आप पॉलीथीन में इकट्ठा कर लीजिएगा, लेकिन आपका जो हाथ है वो गंदा नहीं होगा। तो इस तरीके से भी पॉलीथीन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों पॉलीथीन को यूज़ करने के ये थे कुछ यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको ज़रूर हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर करिएगा, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करिएगा। कल फिर मिलती हूँ ऐसी एक नए वीडियो के साथ कुछ नए टिप्स एंड ट्रिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.